कि देखो ये कि लेट एफ है जो कि जी है, ये दो फंक्शंस हैं जो डिफाइन है, तो we define, then we define f of x क्या होगा, एक्स टू आर होगी by f plus g x. तो दोनों को अलग अलग लिख देंगे, सब्ट्रैक्शन में दोनों को क्या लिख देंगे, माइनस के साथ लिख देंगे। बात वही है, कुछ नहीं कर रहे हैं भाई यहाँ पे। अब देखो स्केलर मल्टीप्लिकेशन आएगा तो लेट एक्स एक फंक्शन ले लिया, एफ होगा जो कि एक्स से आर होगा, रियल वैल्यूड फंक्शन होगा, अल्फा इज क्या होगा, एक स्केलर होगा, ठीक है। तो then by we mean the real then the product alpha f, यानी कि एफ के साथ प्रोडक्ट अल्फा होगा वो किसके साथ, एक्स टू आर ही डिफाइन होगा। तो यहाँ से देखो अल्फा ऑफ एक्स और यहाँ पे अल्फा हम इसको बाहर लिख सकते हैं, और यहाँ से ये जो सारे एक्स आ रहे हैं वो एक्स सेट में से आ रहे हैं, ये आपको वैसे भी पता है ये डोमेन का एलिमेंट है तो डोमेन में से तो आएगा, ठीक है। अब यहाँ से देखो दो प्रोडक्ट कैसे करते हैं भाई, देखो दो फंक्शंस का प्रोडक्ट वही दो फंक्शन डिफाइन कर दिए और यहाँ से देखो इनका एक्स लगा दिया, कोसेंट फॉर्म में वही एफ ऑफ एक्स आएगा तो ये प्रोविड होगा, नीचे जी एक्स मैंने वहाँ पे उल्टा लिख दिया था, ऊपर जी एक्स लिख दिया, नीचे एफ एक्स लिख दिया। ये दो फंक्शन होंगे, रियल वैल्यूड फंक्शन होंगे जो कि एक्स टू आर डिफाइन होंगे, और इसी में कॉन्स्टेंट फॉर्म है वो इस प्रकार से हमें दी हुई होती है।